YouTube app पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने वरिष्ठ अधिकारियों के साथ शिमला में पानी की सप्लाई के लिए समीक्षा बैठक का आयोजन किया, जिसमें अधिकारियों ने उन्हें पानी की सप्लाई और स्थिति वितरण के बारे में बताया और वहीं बताया कि नगर निगम शिमला को इक्कीस दशमलव सात पाँच एम एल डी पानी प्राप्त हुआ है, जिसका वितरण गत दिवस में जारी की गई समय सारिणी के अनुसार भराड़ी, रुलदू भट्टा, कैथू, अनाडेल, समरीहिल और टुट्टू, मंजियाट, कच्ची घाट, बालूगंज, टूटीकंडी, कनलोग, नाभा और फागली में इलाके में किया गया है। और साथ ही बताया कि नगर निगम के अलग अलग इलाके में सत्ताईस टैंकरों के माध्यम से तिरसठ स्थानों पर दो दशमलव दो पांच लाख लीटर पानी का वितरण किया गया है। बैठक में यह भी बताया गया कि शिमला शहर में हेड पंप लगाने के लिए ग्यारह स्थानों को चिन्हित किया जाएगा और जिनमें से एक हेड पंप लगाने और काम की शुरुआत भी हो चुकी है।
मेकअप आर्टिस्ट क्या है हमारे? कौन सी आई है? खाना खाने आई?